इस बहन को दोरे पढ़ने की बिमारी थी और ये बहुत सारी दवाईयां खाती थी लेकिन जब इने कोई आराम नहीं मिला तो यह है चमकौर साहिब चर्च में आए और जब परमिश्वर के दास प्रेडित रमन हंस जी ने इनके लिए प्रातना की और इस बहन ने विश्वास के साथ उस प्रातना को रिसीव किया तो ये बहन अपने दोरे पढ़ने की बिमारी से पूरी तरह से चंगी हो चुकी है आए इस गवाही के लिए हम परमिश्वर को महिमा दें इस भाई के गवाही यह है कि इस भाई को इलेक्रिक शौक लग गया था यानि कि बिजली से इन ठीक होने में बहुत लंबा समय लगेगा और जिसके कारण ये पूरी तरह से बिस्तर पर थे आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कि प्रभू की पवित्र हुजूरी में आने से और प्रेरित रमनहंस जी की प्रातना को रिसीव करने के बाद यह भाई अपने इस इलेक्रिक शौ प्रभू ये शौमसी को देते हैं इस भाई की गवाही यह है कि यह पने पाउं पे चल फिर नहीं सकते थे और काफी लंबे समय से ये शारीरिक रूप में बिलकुल निर्बल हो चुके थे और बहुत सारे डॉक्टर्स ने यह बोल दिया था कि इन भाई का बचना भी मुश पर जब यह चमकौर साहिब चर्ज रमनहंस मनिस्ट्रीज में आए और परमिश्वर के दास प्रेरित रमनहंस जी ने इनके लिए प्रार्तना की तो उस सामर्थी चंगाई की प्रार्तना को रिसीव करने के बाद अब यह भाई पूरी तरहा से ठीक हो चुके हैं और अपने लंबे समय से इने सांस लेने में बहुत परिशानी होती थी लेकिन जब रविवार की प्रार्तना सभा में यह बहन आई जिसमें प्रेरित रमनहंस जी ने रोगियों के लिए प्रार्तना की और वह डिकलेयर कर रहे थे कि आप अभी अपनी बिमारियों से चंगे हो रहे हैं तो इस बहन ने उस घोशना को पूरे विश्वास के साथ रिसीव किया और ये बहन पूरी तरहा से चंगी हो चुकी हैं और अब इने सांस लेने में कोई भी प्रार्बलम नहीं होती है और तुरंत उस प्रार्तना को रिसीव करने के बाद ये बहन पूरी तरहा से अपनी सम सब्सक्राइब करें इस बहन को पिछले एक साल से ब्लड शूगर था जिसकी वज़े से यह उठ बैट नहीं सकती थी और कोई भी काम सही तरह से यह नहीं कर पाती थी और अपने शरीर में बिल्कुल भी बल को महसूस नहीं करती थी पर यह लगातार रमनहंस मिनिस्ट्री में संक्ति करते रहे और जब प्रेरित रमनहंस जी ने इनके लिए प्रार्तना की तो यह बहन अपने एक साल की ब्लड शूगर की समस्या से पूरी तरह से अज़ादी पा चुकी है हम सारी महिमा प्रभी एश्यू मसी को देते हैं इस बहन की बहुत अदबुद गवाही है यह बहन पिछले छे महीने से बिस्तर पर थी क्योंकि इस बहन के कमर में यानि बैक में कैंसर था जिसके कारण यह बिलकुल भी चल फिर नहीं सकती थी और अपने शरीर में बिलकुल तूटा हुआ और निर्बल महसूस करती थी लेकिन जब यह रविवार को संक्ती में रमनहंस मिनिस्टरी जमकौर साहिब में आए और प्रेरित रमनहंस जी ने इनके लिए प्रात्ना की और उस प्रात्ना को इन्होंने विश्वास के साथ रसीव किया और यह बहन छे महीने से जो बिस्तर पर थी और कैंसर के कारण परिशान थी प्रभु येश्यो मसी ने प्रेरित ज जादी पाच चुकी हैं हम सारी महीमा प्रभु येश्यो मसी को देते हैं आये ताली बजाकर इन अद्बुत कारियों के लिए परमिश्वर का धन्यवाद करें जो परमिश्वर अपने दास प्रेरित रमनहंस जी की प्रात्नाओं के द्वारा अपने लोगों के बीच में कर रहे हैं